नमस्कार आप देखरें अन्यूजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ का जो नरायन शिर्वात करेंगे खबरोखी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कॉंग्रिस पर जमकर हमला बोला उन्होंने कॉंग्रिस पर निशाना साते वे कहा कि अगर कॉंग्रिस नहीं होती तो साल 1984 में सिख नरसंखार भी नहीं होता और ना ही कश्मीरी पंडितों का पलायन होता प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी राज्य सभा में राश्पती के अभी भाषन पर धन्यवात प्रस्ताफ की चर्चा का जवाब दे रहे थे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने संबोधित करते हुए कहा कि आज देश आज़ादी का अमरित मुहस्सा मना रहा है 75 साल में देश के दिशा और गती देने का अनेक स्तर पर प्रियास किया गया इन सबका लेखा जोका लेकर हमें जो अच्छा है उसे आगे बढ़ाना है और कम्यों को दूर करने के बारे में सोचना चाहिए ताकि हम आने वाले 25 साल में 75 साल के गती से ज़्यादा तेज गती में देश को बहुत कुछ दे सके आदेने राजपती जीने बीते दिनों कोरोना के इस कथीन कालखण में भी देश ने चहूद दिशा में किस प्रकार थे इनिशेटिव लिए देश के दलीत, पीडीत, गरीत, शोसीत, महिला, युवा उनके जीवन को स्वसक्तिकरण के लिए उनके जीवन में बड़लाव के लिए देश में जो कुछ भी गती बिजी हुई है उसका एक संक्षित खाता देश के सामने पस्तुत किया और उसमें आशा भी है, विश्वास भी है संकल्प भी है, समर्पण भी है अनेक मन्य सदस्यों ने विस्तार से चर्टा की है मन्य खरगे जीने कुछ देश के लिए, कुछ दल के लिए, कुछ खुद के लिए काफी कुछ बाते बताई थी आनन सर्वाजी ने भी उनको जड़ा समय की तकलिप रही लेकिन फिर भी उनने कोशिश की और उनने ये कहा कि देश की उपलब्जिक्यों को स्विकार आ जाए सिमान मनुज्जा जी ने राजनीति से अभीभाश्रप्त परे होना चाहिए इसकी अच्छी सलह भी दिये प्रसन आचारे जी ने बीर बाग दिवस और नेताजी से जुड़े कामों के समन में भी विस्तार्थ से सरहना की डॉक्टर फुज्या खान जी ने सविधान के प्रतिष्ठा के लोकर विस्तार्थ से चर्चा की हर सदस्ट्र ने अपने अनुभव के आधार पर अपनी राजनीतिक सोच के आधार पर और राजनीतिक स्थीति के आधार पर अपनी बाते हमारे सामने रखी हैं मैं सभी माननिय सदस्टों का इसके लिए रिजय से अभार भी वेटर करता हैं यूपे विधान सभा चुनाव से पहले बीजेपी ने लोक कल्यान संकल्प पत्र जारी कर दिया है इस दोरान ब्री मंत्री अमिश्वा, यूपे के सीम योगी आदेतनाथ के साथ धर्मीन प्रधान अनुराध ठाकूर और दोनों डिप्रिस सीम भी मौज़ोत रहे गोशना पत्र के साथ साथ बीजेपी ने करके दिखाया है नाम से नया चुनावी सौंग भी लाउंच कर दिया गोशना पत्र जारी करने के बाद सीम योगी आदेतनाथ ने कहा कि बीजेपी अगले पांच सालों में लोगों के जीवन परिवर्तन को लेकर संकल पत्र जारी कर रही है पांच साल पहले भी बीजेपी ने संकल पत्र इसी सभाक कक्ष में रखा था पियम मोदी के नेतित में जो कहा था करके दिखाया सियम योगी ने आगे कहा कि यूपी में आज कानून का राज है हर बेटी सुरक्षित है साल 2017 से पहले 700 दंगे होए थे पर्व और तेवहार उल्लास के साथ होते हैं आज बेटी स्कूल जाती है गोशना पत्र में बीजेपी के किये वादे बीजेपी ने अपने गोशना पत्र में सभी किसानों को सिचाई के रिए मुफ्त बिज़गी देने का वादा किया है पांच हजार क्रोड की लागस से किशी सिचाई योजना शुरू ही गन्ना किसानों का 14 दिन के अंदर उत्तान हुआ नहीं तो देरी होने पर ब्याच मिलेगा इतना ही नहीं हर विद्धा और निराश्रिक महिलाओं को 15 सुरुपे प्रती महा पेंशन दिया जाएगा छे मेगा फुड पार्ट बनाए जाएगे महीं पांच हजार क्रोड की लागस से सरदार पठेल एगरी इंफरस्ट्रक्शन मिशन बनाए जाएगा उजवना योजना के तहे तो होली और दिवाली पर एक एक मुफ्ट सिलंडर दिया जाएगा साट साल से अधिकुम्ट की महिनाओं के लिए मुफ्टी आत्रा हर परिवार को कम से कब एक रूस कार देगे एम्बुलेंस और MBS के सीटों को दोगना करेंगे लब जिहाद रोकने के लिए दस साल की सजा और एक लाख जुर्माना का प्राप्थान मानुपूर्णा कैंटीन बनाकर गरीबों को सस्ता हाना दिया जाएगा कॉलेज आने वाली मिधावी छात्राओं को आधिन निर्फर करने के लिए मुफ्त स्कूटी दी जाएगी 25 जार करोड की लागत के साथ मुख्यमंत्री किष्टी सिचाई योजिना शुरू होगी प्रधान मंत्री को सिम योजिना के तहट के सानों को सूल और पंप दिये जाएगी मिशिन प्राकृतिक खेती के तहट अगले 5 सालों में हर गाओं में प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने का काम किया जाएगा निशाद राज बोट सबसिडी योजिना शुरू की जाएगी साथी एक लाग तक की नाव पर 40% सबसिडी मिलेगा मश्री बीजुत पादन यूनिट इस्थापित करने के लिए 25% तक की सबसिडी भी दी जाएगी 2012 से 2017 के बीच उत्तर प्रदेश में 700 सेजिक दंगे हुए सेकड़ों लोग मारे गए महिनों महिनों तक उत्तर प्रदेश में कर्फियू रहता था ब्यापारी प्लाइन करता था बेटियां स्कूल नहीं जा पाती थी आज पांच वर्स के बाद दंगे उत्तर प्रदेश में के अंदर समात हुए उत्तर प्रदेश में आज कर्फियू नहीं बलकि धोम धड़ाके के साथ कावड यात्राएं निकलती है परव और तेवार सांतिपूर्ण सहार्दपूर्ण तरीके से उत्तरप्रदेश के अंदर संपन होते हैं हर बेटी स्कूल जाती है बेकोप स्कूल जाती है और हर वहन और हर माता को अपने रोज मर्णा के कार्यों से बाहर किसी भी समय जाने में कोई संकोच नहीं होता है भारती जन्तापार्टी ने सुरक्सा कानून बेवस्पा के साथ ही प्रदेश के अंदर लोग कल्याण से जुड़ेवे गरीब कल्याण कारी योजनाओं को जन जन तक पहुँचाने के लिए पूरी प्रतिवद्धा के साथ डवल इंजन की सरकार ने कारे किया इसकालाब बिनाबहे द्वाओ के हर एक गरीब को हर एक किसान को हर एक नौजवान को प्रतेख महिला को और बिनाबहे द्वाओ के समाज के प्रतेख तबके को प्राप्त हुआ योजनाओं में चेहरा देखतर के नहीं बलकि पातरता के अनुरूप हर एक तबके तक गरीद के पास, किसान के पास, दलिद के पास, बंचित के पास, पिछडे के पास डबल इंजन की सरकार की कल्यान कारी योजनाओं का नाब पहुँचा रिण माफी की योजना रही हो, जिसमें 86 लाग किसानों का 36,000 करोड उपे का फसल रिण माफी की कारवाई संपन्न होती है 22 लाग हेक्टियर से दिख भूमि को अत्रित सिंचन की छमता हो या फिर प्रक्यूर्मेंट की नीती के तहट रिकॉर्ड मात्रा में खाध्यान को लागत के डेड़ गुना से दिखताम पर अनदाता किसानों से क्रै करने या पांच वर्स में एक लाग 69,000 करोड उपे से अधिक के गन्ना मुल्ले के भुकतान का कारिया चीनी मिलों की गती को करोना भी नहीं थाम पाई और उत्तर प्रदेश में दो करोड 55 लाग से अधिक किसानों को प्रधान मंत्री किसान सम्मान निदी का लाप भी इस दोरान प्राप्त हुआ पांच लाख नौजवान सरकारी नौकरी प्राप्त करते हैं शुरक्सा और कानुन विवस्ता की बहतर इस्तेजी के मात्यम से प्रदेश के अंदर हुए निवेश और आधने प्रधान मंत्री जी और आधने ग्रह मंत्री जी के मार्क बरसन में प्रमप्रागत उद्यम को प्रोच्साहिस करने के लिए एक जन्पत एक उसपाद की निटी और MSME सेक्टर को प्रोच्साहन का प्रणाम था एक करोड एक सर्ट लाग सेधिक प्रदेश के युवाओं को अपने ही प्रदेश में नौकरी और रोचगार की सुब्धाप लब्द हुई